Hello friends, कैसे हैं आप सब। मैं दिव्या मिश्रा आप सभी का स्वागत करती हूं glam N health में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ड्रिंक बताने वाली हूं जिसे पी करके आपके सर्दी जुकाम, रनिंग नोज, नोज इरिटेशन, गले का बैठना, ये सारी की सारी प्रॉब्लम से आपको इस ड्रिंक से छुटकारा मिल जाएगा। फ्रेंड्स, ये जो आज मैं आपको ड्रिंक बताने वाली हूँ, ये ड्रिंक मैं पर्सनली हमेशा यूज करती हूँ जब भी इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम मेरे साथ होती है। मैं आज आप सभी को ये ड्रिंक बताऊंगी कि ये ड्रिंक जो मैं पीती हूँ आप सभी कैसे इसे बना करके अपने घर में अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और कैसे सर्दी, खांसी, जुकाम और किसी भी तरह का सीजनल इन्फेक्शन है, इरिटेशन है किसी तरह का गले में, माउथ में, नोज में, तो कैसे आप उसे ठीक करेंगे। तो चलिए इस ड्रिंक को मैं बताती हूँ कि आप इसे कैसे बना सकते हैं और आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, इस काढ़े को बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहली चीज़ एक पतीला को, यानी कि कोई भी बर्तन जो कि गहराई में हो। दोस्तों, इस बर्तन को हमें रख देना है गैस पे और इसमें डालना है हमें दो ग्लास के करीब पानी। दो ग्लास मैंने पानी पहले से डाल रखा है, देखिए गर्म भी हो गया है। इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब हल्दी। दोस्तों, हल्दी आपके जितने भी गले में बैक्टीरियाज हैं, नोज में बैक्टीरिया, उन सभी को दूर करने में काफ़ी हेल्प करता है। हल्दी जो है एंटीबायोटिक होता है, जिससे कि आपके गले के, माउथ के, नोज के जितने भी बैक्टीरियाज हैं सभी के सभी मर जाते हैं। दोस्तों, अब अगली चीज़ जो डालनी है वो है ये काली मिर्च कूटी हुई। पाँच छः दाने काली मिर्च के हैं दोस्तों। पाँच छः दाने आप काली मिर्च को कूट लीजिए और कूट के इसको डाल दीजिए। दोस्तों, काली मिर्च में पेपरिन नामक तत्व पाया जाता है। यह तत्व औषधि गुणों से भरपूर होता है। इसमें पता है आपको iron, potassium, magnesium, manganese, zinc, chromium, vitamin A और अन्य बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जिसकी वजह से ये हमारे शरीर के लिए, हमारे हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। अब अगली जो चीज़ हमें डालनी है दोस्तों, वो बहुत ही कॉमन चीज़ है और वो है ये तुलसी के पत्ते। जी हाँ दोस्तों, तुलसी के पत्ते बहुत कॉमन चीज़ है, ये हर आंगन में आपको मिल ही जाएगी। तो दोस्तों, हमें लेने हैं वह सात से आठ तुलसी के पत्ते और इन्हें हमें डाल देने हैं। अगली जो चीज़ लेनी है दोस्तों, ये है मुलैठी। देखिए मुलैठी इस तरह से आती है। मैंने मुलैठी को तोड़ लिया है। मैं एक मुलैठी डालूंगी, मैंने दो मुलैठी लिया आपको दिखाने के लिए, लेकिन मैं सिर्फ एक ही मुलैठी इसमें डालूंगी। तो देखिए मैंने एक मुलैठी इसमें डाल दिया। उतना मुलैठी ही इतने काढ़े के लिए काफ़ी होगा।
दोस्तों, अगर गला आपका बैठ गया है, आपके गले से खिच-खिच जैसी आवाज़ आ रही है, आवाज़ सही से निकल भी नहीं पा रही है और बहुत भारी भारी सा गला लग रहा है, कफ बहुत ज़्यादा हो गया है, तो उसके लिए मुलैठी बहुत कारगर होती है। अब अगली जो चीज़ डालनी है दोस्तों वो है, ये लेना है एक चम्मच सूखा अदरक का पाउडर। और ये अदरक का सूखा पाउडर अगर आपको ना मिले, देखिए ये मैंने सूखा अदरक का पाउडर लिया है, अगर आपको ये ना मिले, आपके पास ना हो सूखा अदरक का पाउडर, इसको सौंठ भी बोलते हैं, तो अगर ये आपके पास ना हो तो आप जो नॉर्मल अदरक आपके पास में होता है, कच्ची अदरक होती है, उसको आप कूच करके डाल सकते हैं। तो दोनों में से कोई भी आप यूज कर सकते हैं, जो भी आपके पास आसानी से अवेलेबल हो। तो दोस्तों ये मैंने डाल दिया सौंठ यानी सूखे अदरक का पाउडर, और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच सेंधा नमक। तो जिसको भी अगर सेंधा नमक पसंद है तो वो सेंधा नमक डाल के पिए, अन्यथा आप बिना सेंधा नमक डाले, बिना कुछ डाले आप इसमें हनी डाल के भी पी सकते हैं। लेकिन हनी तब डालें जब ये उबल करके आपका काढ़ा तैयार हो जाए, पीने लायक हो जाए। लेकिन जिनको नमक डाल के पीना है वो इस तरह से उबलते वक्त ही सेंधा नमक का प्रयोग कर सकते हैं। तो मैंने डाल दिया है एक चम्मच सेंधा नमक। अब इसको हम खौलने देंगे कम से कम 10 मिनट के लिए। तो हम 10 मिनट के लिए इसको खौलने देते हैं, तब तक के लिए इसे हम छोड़ देते हैं। ये देखिए हमारा खौलने लगा है और अभी काफ़ी हाई हीट है, तो इसको हम लो कर देंगे, यानी कि मीडियम फ्लेम पे कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको 10 मिनट के लिए खौलने देंगे। तो 10 मिनट हो गया है दोस्तों, और ये लीजिए हमारा जो काढ़ा है ये बन करके रेडी हो गया है। ये काढ़ा आपके लिए अमृत के समान है दोस्तों।
ये देखिए ये ड्रिंक जो है मेरी बन करके रेडी। तो इस ड्रिंक को आपको ऐसे ही बनाना है और इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं सुबह में और शाम को।
तो है।
अगर बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम है तो आप दोपहर में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सुबह शाम के इस्तेमाल से भी आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों इसका इस्तेमाल आप वीक में 2 से 3 बार कर सकते हैं, जब आपका जो सीजनल प्रॉब्लम है ये ठीक हो जाए उसके बाद, यानी कि जो लोग ठीक हैं वो भी इसका इस्तेमाल वीक में 2 से 3 बार कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं अपना ड्रिंक पीती हूँ, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। एक छोटा बच्चा भी इसे पी सकता है। तो आप इस ड्रिंक को दोस्तों किसी को भी पिला सकते हैं, किसी छोटे बच्चे को भी आप इस ड्रिंक को बना करके आसानी से पिला सकते हैं। तो चाहे बड़े हों, बच्चे हों या किसी भी उम्र के लोग हों, वो सभी इस ड्रिंक का इस्तेमाल आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए मैं अपना ड्रिंक ख़त्म करती हूँ और आप सभी को आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, share करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट टाइम न्यू वीडियो के साथ फिर मिलूंगी। Till then guys, bye bye, take care, bye.